अगर आपका मन या आपकी बुद्धी, आपके शरीर, आपके अपनी विचार प्रक्रिया, आपके अपनी भावनाओं समेथ किसी भी पहचान में उलजी हुई नहीं है, तो आध्यात्मिक प्रक्रिया बहुत स्वभाविक होगी. अगर आपकी बुद्धी किसी भी चीज़ के साथ उलजी हुई नहीं है, तो आपकी बुद्धी के लिए जीवन के अलग-अलग आयामों की खोज करना और उनके प्रती खुलना बहुत ही प्रक्रितिक होगा. सुरक्षा पाने और खुद को बचाने की कोशिश में आप किसी चीज़ के आधार पर अपनी पहचान बना लेते हैं, वरना पहचान बनाने का और कोई फायदा नहीं है. क्रिपया देखी, आपकी पहचान आपको किसी चीज़ से जुड़े होने का जूटा बोध कराती है, जिसे आप वैसे भी एक दिन छोड़ देंगे. जब आप किसी ऐसी चीज़ के रूप में खुद को पहचानने लगते हैं, जो आप नहीं हैं, तब आपकी बुद्धी पर परदा पड़ जाता है. ये उसी पहचान के चारो और घूमने लगती है. आप खुद को जिस भी रूप में पहचानते हैं, आपकी बुद्धी केव पूर्वधारणा वाला मन देख नहीं सकता, एक पूर्वधारणा वाला मन जीवन की सच्चाई प्रकट नहीं कर सकता, बस इतनी सी ही बात है। एक दिन, एक आदमी मर गया, और वो स्वर्ग गया, वहाँ ईश्वर ने खुद स्वर्ग का दर्वाजा खोला, उसको स्वागत किया और कहा, देखो, मुझे कुछ काम निप्टा कर आने है, क्या तुम मेरे लिए कुछ देर दर्वाजे का ध्यान रख सकते हो, मैं जल्दी ही वापस आऊँगा, उसे बहुत अच्छा लगा, क्यूंकि वो ईश्वर की जगा ले रहा था, ये अच्छा है, भगवान की जगा लेना कोई छोटा सम्मान नहीं है, है न, दर्वाजे का ध्यान रखना है, पर ठीक है, क्यूंकि वो भगवान का काम कर रहा था, वो कुछ होने का इंतजार कर रहा था, और उसे हैरान परिशान करते हुए, उसकी पतनी दर्वाजे पर प्रकट हुई, उसने कहा, क्या, तुम यहां क्या कर रही हो, यह कोई लोकल बार नहीं है, तुम मेरे पीछे कैसे आ गई, पतनी ने कहा, मैं आंतिम संसकार से घर वापस आ रही थी, मेरी कार की टक्कर हो गई, और मैं यहां पहुँच गई, जब वो दाखिल हुआ था, तो ईश्वर ने उसके सामने एक परीक्षा रखी थी, जब वो दर्वाजे पर आया था, तब ईश्वर ने उससे पूछा था, देखो मेरे बेटे, तुम यहां आये, अच्छी बात है, पर अगर तुम स्वर्ग में प्रवेश चाते हो, तो क्या यहां भी कमबक्त स्पेलिंग टेस्ट होते हैं? ईश्वर ने कहा, चिंता मत करो, यह एक सरल शब्द है, क्या शब्द है प्रभू? ईश्वर ने कहा, तुम्हें लव शब्द की स्पेलिंग बतानी है, फिर उसने सोचा, उसने कई लोगों से आई लव यू कहा था, प पर उसने कभी कोई पत्र नहीं लिखा था, इसलिए उसने सोचा, एल, यू, एल, वी, एल, ओ, एल, ओ, वी, ए, ईश्वर ने कहा, तुम पास हुए, आओ, उसने कहा, ठीक है, मैं अंदर पहुँच गया, अब जब उसकी पत्नी आई, तो उसने कहा, ठीक है, तुम यहां आ उसने पत्नी की ओर देखा और कहा, चेको स्लोवा किया, मन पूर्व धारणाओं से भरा हुआ है, यह इससे तैय होता है कि आप खुद को किस रूप में पहचानते हैं, आप जिस भी रूप में खुद को पहचानते हैं, आपका मन उसी के चारों और घूमता है, इस समय आप खुद को ऐसी कई चीजों के रूप में पहचानते हैं, जो आप नहीं हैं, मिसाल के लिए, मैं अभी बोल रहा हूँ, और बोलते हुए अचानक अगर मैं ये गलास उठा कर कहूँ, ये मेरा गलास है, तो आप सोचेंगे, लगता है सद्गुरू को कोई परेशानी है, लेक थोड़ी देर बाद मैं कहूँ, ये मैं हूँ, तो आप कहेंगे चलो अब बहुत हो गया, ये बहुत ज्यादा है, कृपया देखिए, आपके साथ ये ही हुआ है, इससे समझने की कई तरीके हैं, उधारन के लिए आपके सामने थाली में खाना आता है, आप कहते हैं, ये मे मेरा खाना है, आप उसे खाते हैं और फिर कहते हैं, ये मैं हूँ, क्या ऐसा नहीं है, जिसे आप मेरा शरीर कहते हैं, बस भूजन का एक धेर है या नहीं, हाँ, ये वही भूजन है, जो आपने खाया है, है ना, जो आप इकठा करते हैं, वो आपका हो सकता है, फिलहाल मैं इस पर बहस नहीं करूँगा, पर वो आप कभी नहीं हो सकते, है ना? हाँ? जो कुछ भी आप इकठा करते हैं, वो आपका हो सकता है, पर वो आप कभी नहीं हो सकता, है ना? क्या आपने अपने शरीर को कुछ समय के दोरान इकठा किया है? हाँ या ना? हाँ या ना? क्या आपने मन को समय के साथ एकठा किया है? हाँ? पर अभी आप दोनों चीजों को मैं कह रहे हैं, है ना? और ये यही नहीं रुकता. ये कई चीजों में पहल जाता है. आपका घर, आपकी कार, आपकी चीजें, आपका पैसा, आपके बच्चे, आपका पती, आपकी पत्नी, लाखों दूसरी चीजें आपका धर्म, आपके विचार, आपकी धारनाएं, सब कुछ आप ऐसी बहुत सारी चीजों के रूप में खुद को पैचानते हैं जो आप नहीं हैं जब आप इस तरह के हो जाते हैं तो आपकी बुद्धी पर परदा पड़ जाता है ये एक कमजोर बुद्धी है उसने अपनी पैट खो दी है ये केवल पुरानी बकवास को दोहराती रहती आपने तेनाली रामक्रिष्ण के बारे में सुना है तेनाली राम एक विदूशक थे क्रिष्ण देवराय के दर्बार में अकपर बीरबल के साथ भी ऐसी ही चीजे हुई पर हम दक्षन भारतिय कहानी पर ध्यान देंगे जब क्रिष्ण देवराय चोटे बच्चे थे तब कुछ शुराजनेतिक कारणों से उनकी मां को कुछ ही महीनों के क्रिष्ण देवराय को देख बाल के लिए किसी दूसरी औरत के पास छोड़ कर कहीं जाना पड़ा अठारा महीनों से ज्यादा समय तक वो बच्चा मां से अलग रहा पर उसे दूसरी महिला पाल रही थी जिनका अपना भी एक बच्चा था जो क्रिष्ण देवराय से कुछ ही महीने बढ़ा था तो इस स्त्री ने क्रिष्ण देवराय को अपने बच्चे की तरह पाला उन्होंने क्रिष्ण देवराय को अपना दूद पिलाया और वे बड़े हुए बाद में उसकी मा ने वापस आकर क्रिश्न दिवराय को वापस ले लिया और उसके बाद वे एक महान शासक बने तो वो बच्चा जो उस दूसरी स्त्री का बच्चा था क्रिश्न दिवराय ने उसे हमेशा अपने भाई की तरह माना एक बड़ा भाई क्योंकि हमने एक ही मा का दूद पिया है इसलिए हम भाई हैं वे ऐसा मानते थे तो आभार प्रकट करने के लिए उन्होंने उस लड़के को कुछ गाम दे दिये और कहा आप अपना राज्य बनाओ इस दिहाती को कुछ चीजे मिल गई और कुछ ही सालों में उसने सब कुछ गवा दिया और फिर से उसी स्थिती में पहुँच गया क्रिश्न देवराय एक बहुत बड़े समराठ बने फिर एक दिन ये आदमी जो तब 30 साल से ज्यादा की उम्र का था उसने सोचा मेरा छोटा भाई बहुत बड़ा समराठ हो गया है और मेरे पास कुछ नहीं है मैं वहां जाता हूँ और देखता हूँ मुझे क्या मिल सकता है और वो चला गया क्रिश्न देवराय ने उसका वैसा ही स्वागत किया जिस तरह कोई बड़े भाई का स्वागत करता है उन्होंने उसे सभी तरह के सम्मान दिये सारी आव भगत की और दरबार में एक स्थान दिया वो ये सब देखता रहा क्रिश्न देवराय के दरबार में बहुत शांदार प्रतिभाओं का जमावडा था उसने ये सब देखा हर तरह की भहस हो रही थी संगीत कारेकरम हो रहे थे हर रोज वो अचंबित हुआ और सबसे बढ़कर तेनाली राम एक बहुत ही बुद्धिमान साहयक था फिर उसने क्रिश्न देवराय से अपना दुखडा रोया तुम इतने सफल हो तुम मैं भी बहुत बड़ा राजा होता खास दोर्थ से ये तेनाली राम अगर मेरे पास ऐसा कोई होता तो मैं भी एक बहुत महान शाहसक होता तो क्रिश्न देवराय को यह सुनकर बुरा लगा और उन्होंने पूछा मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं मेरे भाई उसने कहा अगर तुम इस तेनाली राम को मुझे दे दो तो मैं जाकर अपना महान सामराज्य बनाऊँगा तो कृष्ण देवराये ने तुरंथ तेनाली राम को बलाया और आदेश दिया आपको मेरे भाई के साथ जाना होगा, उन्हें आपकी जरूरत है तो तेनाली राम ने कहा, ओ आपके बड़े भाई को मेरी जरूरत है मैं उनके साथ अपने बड़े भाई को भेज सकता हूं कृष्ण देवराये को ये विचार अच्छा लगा क्यूंकि वे ते नाली राम को खुना नहीं चाहते थे पर साथ ही उनका बड़ा भाई भी उसे मांग रहा था उन्हें समझ में नहीं आया कि क्या करें ओ, वाकई आपका बड़ा भाई है, मुझे नहीं पता था हाँ मेरा एक बड़ा भाई है, मेरे बड़े भाई को आपके बड़े भाई के साथ भीज देते हैं तो उन्होंने जाकर उस व्यक्ति से पूछा तेनाली राम का बड़ा भाई आपके साथ जाने के लिए तयार है, क्या ये ठीक है? तो उस मूर्ख ने सोचा, अगर तेनाली राम इतना बुद्धिमान है, तो उसका बड़ा भाई उसने कहाँ ठीक है, अगले देन उसे जाना था, और एक बड़ी विदाई आयोजित की गई फिर दर्बार की भरी सभा में सभी एक अठा हुए, और तेनाली राम एक बैल के साथ दाखिल हुए वे दर्बार में आये, क्रिश्न देवराय ने ये सब देखकर पूछा, ये क्या है, तुम इस बैल को सभा में क्यो लाए हो? नहीं राजन, ये मेरा बड़ा भाई है उन्होंने कहा, क्या बक्वास है, तुम क्या कहने की कोशिश कर रहे हो? नहीं, हम दोनोंने एक ही मा का दूद पिया है जब आप ऐसी चीज के रूप में खुद को पहचानने लगते हैं, जो आप नहीं हैं, तब आपकी बुद्धी किसी काम की नहीं होती ये बस दोहराती रहती है तो इस दोहराने वाली बुद्धी को ही हम करम कहते हैं जब हम कहते हैं, जब हम किसी को पहले से तै ढर्रों से गुजरते देखते हैं, चाहे वे कितनी भी अच्छी परिस्थितियों में हों आज सुबह सूरज बहुत अच्छी तरह से उपर आया, पर कोई दुखी है फूल खिल रहे हैं, मौसम अच्छा है, सब कुछ शांदार है, पर कोई दुखी है तब हम कहते हैं, अरे ये उसका करम है हम ये क्यूं कह रहे हैं ये उसकी अपनी करनी है क्यूंकि उसने ऐसे पैटर्न बनाए हैं, जो खुद को दोहराते हैं वो सुर्योदय का आनंद लेने में सक्षम नहीं है वो सुन्दर मंध हवा का आनंद लेने में सक्षम नहीं है वो फूलों की सुगंध लेने में सक्षम नहीं है उसके करम चल रहे हैं उसके सिर में जो चल रहा है, वो उस पर राज कर रहा है ये करम है करमकार्थ है करनी आपकी करनी या दूसरे शब्दों में जीवन का आपका अनुभव 100 प्रतिशद आपकी करनी है ये किसी दूसरे की करनी नहीं है